नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel AR Kumar पे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले प्लीज चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, सुनने में आ रहा था खबर कि 19 मई को जो सऊदी के जो प्रिंस है muhhammadbinsalman, वो pakistan के दौरे पे जाने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, बहुत ही बड़ा झटका दिया है pakistan को जो सऊदी के जो प्रिंस हैं muhhammadbinsalman, उन्होंने वहाँ का जो यात्रा था pakistan को उसको कैंसिल कर दिया है। और अब दोस्तों वो 20 से लेकर 23 मई तक जापान के दौरे पे जा रहे हैं। यानी कि इंटरनेशनल बेइज्जती हुआ है pakistan का, यानी कि pakistan के मुंह पर सऊदी के जो प्रिंस है muhhammadbinsalman, उन्होंने तमाचा मारा है। अब कोई ये भी नहीं कह सकता है कि उनकी तबीयत सही नहीं थी, इस वजह से वो pakistan के दौरे पे नहीं आए। अब ये कोई बहाना भी नहीं है, क्लियर कट पता है कि 20 मई से लेकर 23 मई तक, 20 मई से लेकर 23 मई तक pakistan के दौरे पे जा रहे हैं। यानी कि pakistan को कुछ नहीं समझते वो, क्योंकि भीख मांगने वाला कंट्री कोई अपना एक रिस्पेक्ट नहीं रखता है। और ये pakistani कहीं भी जाकर लेट जाते हैं डॉलर्स के लिए। तो दोस्तों, pakistan के मुंह पर saudiprince का बहुत बड़ा तमाचा है। इन पाकिस्तानियों को कभी समझ में भी नहीं आता है कि हमें किस से और किस तरीके से बात करना चाहिए। लेकिन ये pakistani भीख मांगने के लिए saudia चले जाते हैं। लेकिन अब muhhammadbinsalman इनको ठेंगा दिखा दिए हैं और अब वो pakistan का दौरा कैंसिल करके 20 मई से 23 मई तक जापान के दौरे पर जा रहे हैं। तो दोस्तों, इन पाकिस्तानियों को बहुत बड़ा तमाचा लगा है muhhammadbinsalman की तरफ से। और ये pakistani हमेशा कहते हैं कि हम मुस्लिम उम्मा ये हैं तो वो हैं, तो पता नहीं क्या क्या बोलते रहते हैं pakistani. लेकिन pakistan की जो हरकतें हैं ना, उससे पूरी दुन-, पूरी दुनिया वाकिफ है कि pakistan कौन सी हरकतें करता है, किस तरीके की हरकतें करता है। इनकी हरकतों के कारण ही muhhammadbinsalman pakistan के दौरे पे नहीं जा रहे हैं और इनको तमाचा मारा है इनके मुंह पर। और इनका जो प्रोग्राम था वो कैंसिल हो चुका है और अब वो जा रहे हैं 20 से लेकर 23 मई तक जापान की सैर करने, जापान दौरे पे जा रहे हैं। कोई एक्सक्यूज नहीं है, कोई ये भी नहीं कह सकता, कह सकता या कोई बहाना नहीं बना सकता कि हेल्थ इशू था, बीमार थे वो, तबीयत ठीक नहीं था, जिसके कारण pakistan का दौरा रद्द कर दिए। नहीं, ये एक्सक्यूज खत्म हो चुका है क्योंकि वो जापान के दौरे पे जा रहे हैं 20 मई से 23 मई तक।